नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर अभिषेक सिंह और आप देख रहे हैं Civil Engineering Support. दोस्तों, वैसे तो मैं बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पे वीडियो बना चुका हूं, लेकिन आज का जो टॉपिक होने वाला कुछ ज़्यादा ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों, क्योंकि आज मैं आपको बताने वाला हूं, आपको अभी वीडियो देख करके लग रहा होगा कि ये जो रॉड वगैरह बांधा हुआ है, Steel Bar वगैरह बांधा हुआ है, बीम पे लगाया हुआ है, स्टील में से आप देख रहे हैं, तो आपको लग रहा होगा कि ये बहुत ही जटिल काम है, इसको भारी भरकम मिस्त्री ही कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज मैं आपको इतनी आसानी से इन सभी चीज़ों को सिखाने वाला हूं कि आप ज़िंदगी में कभी नहीं भूलेंगे और साथ ही साथ अपना घर जब भी बनवाएंगे या फिर अगर बनवा रहे होंगे दोस्तों, तो मिस्त्री क्या गलती कर रहा है या सही काम कर रहा है आप आसानी से पकड़ पाएंगे। इसलिए पूरा वीडियो देखिएगा, बिल्कुल जो है वो हिचकिचाहट नहीं होनी चाहिए। जो भी नहीं समझ में आता है कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। सबसे पहले तो मैं बता देता हूँ, ये जो नीचे वाला बार है दोस्तों, ये हमारा हो गया मेन बार हो गया, 10 एम एम का है। और इसके ऊपर देख रहे हैं कि ये डिस्ट्रीब्यूशन बार भी एक लगाया हुआ है, ये भी आपको वीडियो में दिख रहा होगा, ये भी हमारा मेन बार है। और कुछ इस तरह से मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि ये जो हमारा मेन बार है, ये हमारा डिस्ट्रीब्यूशन बार है। देखिए ऊपर में रखा हुआ है, जिसको डिस्ट्रीब्यूशन बोलते हैं। मेन बार हमेशा नीचे में रहता है। यहाँ पे ये देखिए हमारा जो मेन बार आया है वो नीचे ही नीचे, आप देखेंगे मेन बार हमेशा नीचे रहता है, सबसे नीचे मेन बार रहता है। आप एकदम रट लीजिए, किसी भी तरह से याद कर लीजिए, ये मेन बार है, मेन बार है, आप देख रहे हैं उधर से आ रहा है, पूरा लंबा सा मेन बार है हमारा। और कहाँ जाता है वो इंपॉर्टेंट है। ये देखिए बिल्कुल सीधा सीधा जो है वो, ये हमारा देखिए, ये हमारा सीधा देखते जाइएगा आप, बिल्कुल ध्यान से देखिएगा। ये हमारा, यहाँ मैं दिखाने वाला हूं आपको कि ये हमारा जो बीम रहेगा दोस्तों, उसके जो ऊपर वाला जो हमारा टेंशन जोन है, ठीक है, वहां पे दोस्तों देखेंगे आप कि उसके नीचे में ये इस तरह से आया हुआ है। आप देख रहे हैं, उम्मीद है आपको बहुत साफ से और अच्छे तरीके से दिख रहा होगा। ये देखिए कुछ इस तरह से ये नीचे ही रखना आपको, ठीक है। एक समझ गए कि मेन बार जो आएगा वो सीधे बीम के ऊपर वाले सरिया, याद रखिए ऊपर वाले सरिया के नीचे तरफ से पार होगा। अब चलिए मैं कुछ और भी आपको दिखाता हूं। तीन चीज आपको सीखना है, आप पूरी चीज सीख जाएंगे। ये देखिए ये भी मेन बार है, इसमें क्रैंक तोड़ा हुआ है। क्रैंक दोस्तों तोड़ा हुआ है, लेकिन नाम के लिए तोड़ा हुआ है, टेक्निकली बिल्कुल रॉन्ग है ये क्रैंक। लेकिन फिर भी देखेंगे मेरे उंगली के बाएं साइड में देखेंगे तो थोड़ा सा उठा हुआ आपको दिख रहा होगा। ये क्रैंक तोड़ा गया है लेकिन बहुत ही खराब तरीके से। ये देखिए यहाँ क्रैंक है लेकिन बहुत घटिया तरीके से तोड़ा गया है, इसका एक खास एंगल होता है जिस पे देना जरूरी होता है। लेकिन चलिए मैं आपको दिखा देता हूं कि जहां पे क्रैंक तोड़ते हैं, देखिए एक हमारा सीधे चल गया, एक क्रैंक चल गया, फिर एक सीधे चल जाएगा, फिर एक क्रैंक चल जाएगा। इस तरह से हम लोग बांधते हैं मेन बार को, ठीक है। ये देखिए ये क्रैंक जो ऊपर आ गया है, आपको मैं दिखा रहा हूं, ये ऊपर ही ऊपर मैं आपको दिखा रहा हूं दोस्तों, ये ऊपर ही ऊपर दोस्तों, ये देखिए ये हमारे बीम का जो ऊपर वाला रॉड है, मैं आपको बिल्कुल आसान भाषा में समझाने की कोशिश कर रहा हूं, उसके भी ऊपर में इसको रखना है दोस्तों, और उसको जो है वो कुछ इस तरह से, ये देखिए ये रखा हुआ है। ये क्या है, एक नीचे था हमारा जो सीधा आया हुआ है वो नीचे जाएगा, जिसमें क्रैंक है वो ऊपर की तरफ आएगा दोस्तों। एक चीज और सीखना है, आपका वीडियो कंप्लीट हो जाएगा और आप पूरी चीज को समझ पाएंगे। देखिए ये टॉप एक्स्ट्रा बार है दोस्तों, जिस मेन बार के में क्रैंक हम लोग नहीं तोड़ते हैं उसके लिए, उसको बैलेंस करने के लिए ये टॉप एक्स्ट्रा बार, जितना लंबा कटिंग रहता है हमारा क्रैंक का, वहीं से एक एक्स्ट्रा बार देते हैं, जो कि ये देखिए ये हमारे बीम के ऊपर रखाता है, ठीक है, कुछ इस तरह से। आपने देखा क्रैंक जो तोड़ना है वो अल्टरनेट तोड़ना है, एक में तोड़ना है एक में नहीं तोड़ना है। क्रैंक हमेशा जो है वो मेन बार में ही टूटेगा, ठीक है, और इस साइड में, और उस साइड में अगर जाते हैं तो उस साइड में जो है वो डिस्ट्रीब्यूशन बार में टूटेगा, देख रहे हैं। लेकिन इधर सिर्फ और सिर्फ जो समझिए कि अल्टरनेट टूटता है, एक में टूटेगा तो दूसरा में नहीं टूटेगा, तीसरा में टूटेगा तो चौथा में नहीं टूटेगा। और जिसमें क्रैंक टूट गया वो हमेशा जो है बीम के ऊपर रहेगा, जो सीधा पार हुआ वो जो है वो बीम के नीचे रहेगा, जो हमारा टॉप एक्स्ट्रा बार रहेगा वो बीम के ऊपर रहेगा। उम्मीद करता हूं दोस्तों बहुत ही सरलता के साथ मैंने एक पार्ट को क्लियर किया है। अब ऐसे ही बहुत सारे वीडियोज आने वाले हैं दोस्तों जो कि आपको समझाएंगे, और मैं बहुत कोशिश करूंगा आपको समझाने की कि किस तरह से reinforcement दिया जाता है। धन्यवाद दोस्तों।